देखो शॉर्ट टेक्निक बताता हूँ वर्ड प्रॉब्लम से इक्वेशंस कैसे बनानी है। इंग्लिश में क्वेश्चन दे रखा है, रिवर्स ऑर्डर में पढ़ो, इक्वेशन बन जाएगी। अब हमारे पास बोल रखा है फाइंड टू नंबर्स, दो नंबर लेने हैं, एक को एक्स और एक को वाई मान लिया। ये ग्रेटर शब्द का प्रयोग कर रहे हैं तो बड़ा नंबर, मान लो मैंने बड़ा लिया एक्स और ये वाई। अगर एक्स बड़ा है, ये कह रहा है ग्रेटर नंबर टाइम्स यानी मल्टीप्लाई एट, यानी ग्रेटर नंबर को एट से मल्टीप्लाई करो, इज यानी इक्वल टू, इक्वल टू क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा स्मॉलर नंबर का स्क्वायर। तो स्मॉलर नंबर का स्क्वायर पहली इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन 180, 180 इज इक्वल टू यानी कि बराबर, उसके बाद क्या बोलता है, टू नंबर्स के स्क्वायर्स का डिफरेंस, दोनों के स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर, अगर बड़ा था तो बड़े का स्क्वायर भी बड़ा ही होगा, तो इसका मतलब x square minus y square. दो इक्वेशन है, सॉल्व करो और निकाल लो। इसका सॉल्यूशन चाहिए तो यूट्यूब पे चैनल सब्सक्राइब करो, कंप्लीट सॉल्यूशन।